Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं Sabudana Khichdi की एकदम सिंपल और इजी सी रेसिपी लेकर आई हूँ। व्रत के लिए ये रेसिपी है स्पेशली। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो इसको ज़रूर ट्राई करें। ज़्यादा मसाले यूज़ किए बिना ये रेसिपी मैंने बनाई है। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी को। इसके लिए मैंने यहाँ एक कप साबूदाना को तीन से चार घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो कर रख दिया और फिर इसको छान कर एक प्लेट में निकाल लिया। फिर मैंने यहाँ एक लोहे की कढ़ाई ली है, इसमें तीन से चार चम्मच मैंने घी डाला है। व्रत में यूजुअली घी खाते हैं, अगर आप तेल यूज़ करना चाहो तो वो भी यूज़ कर सकते हो। फिर वन टेबलस्पून इसमें जीरा और कलौंजी का मिक्सचर डाला है। अगर आप जीरा व्रत में नहीं खाते हो तो आप नहीं डालें। फिर इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे। ये गर्म हो चुका है, फ्लेम को लो कर देंगे। और मैंने यहाँ दो मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल कर लिया था, फिर इसके छोटे छोटे पीसेस कर लिए। अब ये पीसेस को इसमें मैं डाल दूँगी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू को बस 20 से 30 सेकंड के लिए हमें पकाना है ताकि इसमें हल्का सा क्रिस्प आ जाए। फिर एक हरी मिर्च को मैंने फाइनली चॉप कर लिया और इसको डाल दिया इसमें। एक छोटी मिर्च को मैंने दो दो पीसेस करके डाल दिया है। उसके बाद इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक मीडियम साइज़ का टमाटर मैंने चॉप कर लिया और उसको भी मैंने इसमें डाल रही हूँ। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम रखना है। अब तीन से चार कड़ी पत्ता इसमें डाल दिए हैं। कड़ी पत्ता मैं लास्ट में इसलिए डाल रही हूँ ताकि इसका कलर चेंज ना हो। इनको अच्छे से मिलाने के बाद इसमें वन टेबलस्पून मैं सेंधा नमक यूज़ कर रही हूँ, जो हम व्रत में यूज़ करते हैं। अब इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे पूरे मसाले के साथ। फिर थोड़े से मूंगफली के दाने मैं इसमें ले रही हूँ। ये रोस्टेड नहीं है, कच्चे दाने हैं, इसको भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये ऑप्शनल है, आपके पास हो तो आप डाल सकते हो। फिर इसको दो मिनट के लिए पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। दो मिनट में मूंगफली के दाने अच्छे से पक जाएंगे। फिर इसमें मैंने तीन से चार पिंच काली मिर्च का पाउडर डाला है, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा स्पाइसेस हम नहीं यूज़ कर रहे हैं इसमें। फिर जो साबूदाना मैंने प्लेट में निकाल कर रखे थे उनको थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डाल देंगे। सारे साबूदाना को डालने के बाद इसको हम हल्के हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको हमें ज़ोर ज़ोर से नहीं मिक्स करना है, नहीं तो ये चिपक जाएंगे और टूट जाएंगे। हल्के हाथ से इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। और इस पर मैं हाफ लेमन स्क्वीज़ कर रही हूँ, ये बीज मैंने हटा दिया है। लेमन का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको एक मिनट तक हम और पकाएंगे।
फिर मैंने थोड़ा सा हरा धनिया चॉप कर रखा था, उसको इस पर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हरा धनिया बहुत अच्छा लगता है Sabudana Ki Khichdi में। और ये हमारी खिचड़ी बनकर एकदम तैयार है। एकदम खिली खिली खिचड़ी बनेगी, बिल्कुल भी चिपकी हुई खिचड़ी ही नहीं बनेगी। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। एकदम सिंपल व्रत में खाने वाली खिचड़ी है ये। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी अमेजिंग सी रेसिपीज़ के लिए, और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you.